हरियाणा में पूर्व मंत्री की मुश्किलें बढ़ीं। सेक्शुअल हैरेसमेंट के आरोप लगाने वाली महिला कोच कांग्रेस में शामिल, संदीप सिंह वाली सीट से टिकट मांगा। हरियाणा के पूर्व खेल मंत्री और भाजपा विधायक संदीप सिंह की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। यौन उत्पीड़न के आरोप लगाने वाली महिला जूनियर कोच ने मंगलवार को चंडीगढ़ में कांग्रेस ज्वाइन कर ली। ज्वाइनिंग के तुरंत बाद कांग्रेस की महिला प्रदेश अध्यक्ष सुधा भारद्वाज ने महिला कोच को महिला कांग्रेस की प्रदेश सचिव नियुक्त कर दिया। अब महिला कोच ने पिहोवा विधानसभा सीट से कांग्रेस के टिकट के लिए आवेदन किया है। अगर भाजपा ने संदीप सिंह का टिकट न काटा और कांग्रेस ने महिला कोच को उम्मीदवार बनाया तो पिहोवा में दोनों आमने सामने होंगे। दो साल पहले हरियाणा खेल विभाग की जूनियर महिला कोच ने संदीप सिंह पर छेड़छाड़ के आरोप लगाए थे। महिला कोच की शिकायत पर चंडीगढ़ की सेक्टर 26 थाना पुलिस ने 31 दिसंबर 2022 को संदीप सिंह के खिलाफ आईपीसी की धारा तीन सौ चौवन, तीन सौ चौवन ए, तीन सौ चौवन बी, तीन सौ बयालीस, पाँच सौ छह और 509 के तहत केस दर्ज किया था। हाल ही में चंडीगढ़ कोर्ट ने कोच के आरोपों को लेकर संदीप सिंह के खिलाफ आरोप तय किए हैं। इस मामले की अगली सुनवाई 17 अगस्त को होगी। इसी दिन गवाहों के बयान दर्ज किए जाएंगे। हरियाणा में महिलाओं की करीब एक दशमलव बीस करोड़ की आबादी है। पुरुषों के मुकाबले ये आधी आबादी है। चुनाव में भी महिलाएं बढ़ चढ़कर हिस्सा लेती हैं। हाल ही में संपन्न हुए लोकसभा चुनाव में पुरुषों का मतदान प्रतिशत सत्तर दशमलव पच्चीस फीसदी था, जबकि महिलाओं का उनहत्तर दशमलव पचपन फीसदी। दोनों में सिर्फ जीरो दशमलव बहत्तर फीसदी का अंतर था। ऐसे में भाजपा महिलाओं में संदीप सिंह को टिकट देकर आधी आबादी को गलत मैसेज नहीं देना चाहेगी। कांग्रेस ने उनके इस्तीफे की मांग को लेकर वॉकआउट तक कर दिया था। इसके बाद अब भाजपा संदीप सिंह को लेकर कोई भी मुद्दा चुनाव में नहीं बनाएगी।